हेलो स्टूडेंट्स, आज इस वीडियो में हम class 8 book RS AGGARWAL chapter 6 operations on algebraic expressions exercise 6D question 5 से स्टार्ट करेंगे। स्टूडेंट्स, ये एक्सरसाइज, अ, 6D की फिफ्थ वीडियो है। स्टूडेंट्स, क्लास 8 के जितने भी चैप्टर्स की हमने वीडियो बनाई है सबका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, अगर आप देखना चाहते हैं तो वहाँ से देख सकते हैं। स्टूडेंट्स, अगर आप क्लास 6 और क्लास 7 बुक RS AGGARWAL के चैप्टर्स की वीडियो देखना चाहते हैं तो क्लास 6 और क्लास 7 की प्लेलिस्ट का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, आप प्लेलिस्ट में जाकर किसी भी चैप्टर की वीडियो को देख सकते हैं। स्टूडेंट, Question 5 है, using the formula for squaring a binomial evaluate the following. तो पार्ट 1 है 54 का स्क्वायर। तो स्टूडेंट्स, हमने पहले क्या करने हैं, 54 के फैक्टर बनाने हैं। अब स्टूडेंट्स, ये इसका नज़दीक बेस क्या होएगा, 50 होगा, 50, तो इसमें 4 ऐड करेंगे तो ये हमारा क्या बन जाएगा, 50 प्लस 4 स्क्वायर, ठीक है, होल स्क्वायर। अब स्टूडेंट्स, यहाँ पर क्या बन गया फार्मूला, हमने अगर आपने पहले की वीडियो देखी है तो जैसे पार्ट 1 में ए, यहाँ पर क्या था, ए प्लस बी का होल स्क्वायर था, तो यहाँ पर हम क्या लगाएंगे, फार्मूला लगाएंगे A square plus B square plus two A B का, ठीक है। तो यहाँ पर हमारे पास, अ, 50 क्या होगा, ए मान लेते हैं और, अ, बी को हम 4 मान लेते हैं। अब ए स्क्वायर हमारे पास आया 50 का स्क्वायर प्लस बी क्या है हमारे पास 4 का स्क्वायर प्लस 2 इंटू ए क्या है 50 इंटू बी क्या है 4 है। अब 50 को 50 से मल्टीप्लाई किया तो हमारे पास क्या आ गया स्टूडेंट्स, 2500। जब भी स्टूडेंट्स हमने मल्टीप्लाई करना है, जैसे 50 है तो 5 को 5 से मल्टीप्लाई किया 25 आ गया। जितने जीरोस होते हैं उतने हम जो आंसर है उसके आगे लगा देते हैं। यहाँ पर 2 जीरोस है तो 2 जीरोस लगा दी, प्लस 4 स्क्वायर क्या होगा 16। अब हम करेंगे 2 को 50 से मल्टीप्लाई किया 100 आया हमारे पास, और 100 को 4 से किया तो हमारे पास आया 400। अब स्टूडेंट्स इनको हमने ऐड कर देना है, तो आपने क्या करना है 2500, फोर, 400 और 16, तो इसका आंसर हमारे पास क्या आ गया 2196। तो 54 का स्क्वायर हमारे पास क्या हो गया two one, 2916। तो हम लिख देंगे four, 54 square equal to 2916, ये हमारा आंसर आ गया। ठीक है स्टूडेंट्स, अगर स्टूडेंट ये आपको समझ नहीं आए तो आगे क्वेश्चन करोगे तो आप, आपको समझ आ जाएगा। अगर स्टूडेंट्स, इसलिए मैं कह रही हूँ कि अगर आपने पहले की वीडियो नहीं देखी तो वो जरूर देखें, तो इससे आपको जल्दी क्लियर हो जाएगा। अब स्टूडेंट्स क्या है 82 का स्क्वायर, अब इसके फैक्टर क्या बनेंगे, 80 प्लस 2 का स्क्वायर, तो यहाँ पर हमारे पास सेम फार्मूला लगेगा, A square A plus B होल स्क्वायर का फार्मूला कहता है A square plus B square plus two A B, ठीक है। तो ए हम मान लेते हैं एट्टी को, बी मान लेते हैं टू को। अब एट्टी का स्क्वायर ए स्क्वायर हो गया प्लस बी का स्क्वायर टू का स्क्वायर प्लस टू इंटू ए क्या है एट्टी इंटू बी क्या है टू आ गया। एट्टी का स्क्वायर एट्टी इंटू एट्टी हमारे पास आएगा सिक्सटी फोर हंड्रेड, टू टू हमारे पास आ गया फोर, यहाँ पर किया हमने तो टू वन हंड्रेड सिक्सटी आ गया और वन हंड्रेड सिक्सटी को टू से किया तो हमारे पास कितना आ गया थ्री हंड्रेड ट्वेंटी आ गया। अब बस इनको ऐड कर दो सिक्सटी फोर हंड्रेड। अगर आप डायरेक्ट कर सकते हो तो डायरेक्ट करो, नहीं तो आप इस तरह से रफ में भी इनको ऐड कर सकते हो। तो हमारा आंसर क्या आ गया सिक्स सेवन टू फोर, ठीक है। तो हमारा आंसर आ गया सिक्स सेवन टू फोर। तो एट्टी टू का स्क्वायर क्या आया हमारे पास सिक्स सेवन टू फोर, ठीक है स्टूडेंट्स। इस तरह से भी हम स्क्वायर को निकाल सकते हैं। अब पार्ट थ्री है हमारे पास वन हंड्रेड थ्री का स्क्वायर। स्टूडेंट्स इसके फैक्टर बनाएं तो हमारे पास क्या बन गया हंड्रेड प्लस थ्री का स्क्वायर होल स्क्वायर। अब हंड्रेड को हमने ए मान लिया और इसको हमने बी को थ्री मान लिया। एक स्क्वायर हंड्रेड का स्क्वायर आ गया प्लस बी का थ्री का स्क्वायर आ गया प्लस टू इंटू ए क्या हंड्रेड बी क्या थ्री आ गया। अब हंड्रेड का स्क्वायर, हंड्रेड को हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे तो स्टूडेंट मैंने क्या कहा था वन लिख के, अब वन को वन से किया वन आया तो कितने जीरो हैं चार जीरो हैं, तो हमने चार जीरो लगा देनी है one two three four, three three ज़ा नाइन। अब टू को हंड्रेड से मल्टीप्लाई किया टू हंड्रेड आया और टू हंड्रेड को थ्री से मल्टीप्लाई किया सिक्स हंड्रेड आया। अब स्टूडेंट्स अगर आप डायरेक्ट कर सकते हो तो डायरेक्ट कर दो, नहीं तो आप इस तरह से रफ में भी कर सकते हो। जैसे ये आया सिक्स हंड्रेड आया और नाइन आया, तो हमारा आंसर क्या आ गया यहाँ पर वन ज़ीरो सिक्स ज़ीरो नाइन। तो वन हंड्रेड थ्री का स्क्वायर क्या आया वन ज़ीरो सिक्स ज़ीरो नाइन। अब हम पार्ट फोर करेंगे। पार्ट फोर हमारे पास क्या है Question 5 का सेवन हंड्रेड फोर का स्क्वायर। देखो स्टूडेंट्स अगर आपके पास फार्मूला है तो आप इजी क्वेश्चन को कितनी जल्दी निकाल सकते हैं, ठीक है ना। तो इसलिए प्रैक्टिस करें। अब सेवन हंड्रेड फोर का फैक्टर क्या बना seven hundred plus four whole square. A हमने सेवन हंड्रेड को मान लिया, बी को हमने मान लिया फोर, ए स्क्वायर सेवन हंड्रेड का स्क्वायर प्लस बी फोर का square plus two into seven hundred into four. Seven hundred को सेवन हंड्रेड से मल्टीप्लाई किया तो सेवन सेवन ज़ा फोर्टी नाइन, तो कितने जीरो हैं चार जीरो हैं, चार जीरो लिख दिए हमने, तो कितना आ गया four nine one two three four आ गया। फोर फोर ज़ा सिक्सटीन आ गया और यहाँ पर कितना आया टू सेवन ज़ा फोर्टीन, ठीक है ना। तो फोर्टीन हंड्रेड आया, फोर्टीन हंड्रेड को फोर से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास कितना आ जाएगा फिफ्टी सिक्स हंड्रेड आ गया, ठीक है। अब हमने क्या करना है इनको लिख दो रफ में, फिर फिफ्टी सिक्स हंड्रेड और फिर हमारे पास सिक्सटीन, तो क्या आ गया four nine five six one six. तो इसका आंसर क्या आ गया four nine five six one six. Seven hundred four का स्क्वायर हमारे पास क्या आ गया four nine five six one six. देखा स्टूडेंट, Question 5 को सॉल्व करना कितना इजी है। इस वीडियो में हम Question 6 को भी सॉल्व कर लेंगे। Question 6 का जो पार्ट 1 है वो क्या है, 69 का स्क्वायर। अब स्टूडेंट्स यहाँ पर हमने ना इसके फैक्टर बनाने हैं, तो हमने देखना है कि इसके मिनिमम फैक्टर कैसे बन सकता है। अब देखो स्टूडेंट यहाँ पर 60 प्लस 9 भी बन जाएगा, तो ये क्या होगा कि इसमें हमारी कैलकुलेशन बहुत सारा करनी पड़ेगी हमें। तो हम देखेंगे इसके नज़दीक क्या है, 69 किसका बेस क्या है, 70। तो 70 में हम 1 माइनस करेंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा, 69 का स्क्वायर आ जाएगा। ठीक है, अब स्टूडेंट्स यहाँ पर हमारे पास कौन सा फार्मूला लगेगा, ए माइनस बी का होल स्क्वायर का फार्मूला लगेगा। तो क्या लगेगा, A square plus B square minus two A B का फार्मूला लगेगा। ठीक है, तो हम ये फार्मूला लगा के इन क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं और आप सेकंड्स में इसको निकाल सकते हैं। स्टूडेंट्स जब आप स्क्वायर निकालते हैं तो ये एक ये वाली भी ट्रिक यूज़ कर सकते हो स्क्वायर निकालने के लिए। अब यहाँ पर ए को हम मान लेते हैं 70, बी को हम मान लेते हैं 1, ए स्क्वायर 70 का स्क्वायर प्लस बी 1 का square minus two into seventy into one. ठीक है, सेवन सेवन से फोर्टी नाइन हंड्रेड आ गया, प्लस वन आया और माइनस यहाँ पर सेवेंटी वन से सेवेंटी और सेवेंटी को टू से मल्टीप्लाई किया वन हंड्रेड फोर्टी आ गया। ठीक है स्टूडेंट्स, अब हमने क्या करना है, फोर्टी नाइन हंड्रेड में वन ऐड किया तो हमारे पास आया फोर्टी नाइन हंड्रेड वन। अब वन हंड्रेड फोर्टी को माइनस करोगे तो 1 आया यहाँ पर, यहाँ पर 0 में से 4 लेस नहीं कर सकते तो यहाँ पर कैरी किया 10, 10 में से 4 लेस किया 6 और यहाँ पर आ गया 8, 8 में से 1 लेस किया 7 और यहाँ पर 4 हमने एज इट इज उतार लिया, तो हमारा आंसर क्या आ गया 4761। तो 69 का जो स्क्वायर हमारे पास क्या आया 4761, ये हमारा आंसर आ गया। इसी तरह हम पार्ट 2 को करेंगे। पार्ट 2 क्या है, 78 का स्क्वायर। अब स्टूडेंट्स यहाँ पर हमारे पास जो मोस्टली डिजिट है माइनस में आएंगे। ठीक है, पार्ट जो Question 5 में क्या था प्लस वाला फार्मूला लगाया था, Question 6 में माइनस वाला फार्मूला लगाएंगे। तो 78 का स्क्वायर, तो इसका बेस नंबर क्या बना 80, 80 में से हम 2 माइनस करेंगे तो हमारे पास 78 आ जाएगा। अब फार्मूला लगाएंगे, ए को हमने 80 मान लिया, बी को हमने 2 मान लिया, ए स्क्वायर 80 का स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर 2 का square minus two into eighty into two, eighty का स्क्वायर, 80 को आप 80 से मल्टीप्लाई करोगे तो आएगा 6400 आया। ठीक है, 2 को 2 से मल्टीप्लाई किया 4 आया और माइनस तो यहाँ पर कितना आया टू टू ज़ा फोर और 80 को 4 से मल्टीप्लाई करेंगे एट फोर ज़ा थर्टी टू, थ्री हंड्रेड ट्वेंटी आ गया।
ठीक है, अब हमने क्या करना है, six four zero four, six four, sixty four hundred में फोर को मिलाया तो हमारे पास आया सिक्स फोर जीरो फोर। अब हमने थ्री हंड्रेड ट्वेंटी को माइनस करना है तो फोर जीरो में से टू लेस नहीं करता तो टेन में से टू लेस गया एट, यहाँ पर आ गया थ्री, थ्री में से थ्री लेस गया जीरो और यहाँ पर आ गया सिक्स। तो इसका आंसर हमारे पास क्या आ गया सिक्स जीरो एट फोर। तो सेवेंटी एट का जो स्क्वायर हमारे पास आया वो कितना आया सिक्स जीरो एट फोर, ये हमारा आंसर आ गया। ठीक है बच्चों, अब हम करते हैं पार्ट थ्री। पार्ट थ्री में क्या है वन नाइन्टी सेवन का स्क्वायर। अब स्टूडेंट्स इसके क्या बनेंगे फैक्टर, अब ये क्या है टू हंड्रेड माइनस थ्री करोगे तो आपके पास क्या आएगा वन हंड्रेड नाइन्टी सेवन आएगा। ठीक है ना, तो सेम फार्मूला लगाएंगे हम, ए को टू हंड्रेड मान लिया, बी को मान लिया हमने थ्री, ए टू हंड्रेड का स्क्वायर प्लस बी क्या है थ्री का square minus two into two hundred into three. Two hundred को टू हंड्रेड से मल्टीप्लाई करना है तो स्टूडेंट्स मैंने आपको बताया था टू टू ज़ा फोर होएगा, जितनी जीरो उतनी जीरो हम यहाँ पर लिख देंगे। तो च-, चार जीरो होगी तो चार जीरो हमने लिख दी, तो फोर फोर्टी थाउजेंड आ गए यहाँ पर, प्लस थ्री थ्री ज़ा नाइन और टू टू ज़ा फोर, फोर हंड्रेड, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, ट्वेल्व हंड्रेड आ गया। अब फोर्टी थाउजेंड में नाइन को ऐड किया तो हमारे पास आ गया forty thousand nine minus twelve hundred करेंगे तो स्टूडेंट नाइन में से जीरो लेस के नाइन आ गया, जीरो से जीरो के आ गया, यहाँ पर जीरो में से टू लेस नहीं यहाँ से कैरी किया तो टेन में से टू लेस गया एट, और यहाँ पर स्टूडेंट्स नाइन रह गया और यहाँ पर आ गया थ्री, नाइन में से वन लेस गया एट और थ्री एज इट इज आ जाएगा। तो हमारा आंसर क्या आ गया थ्री एट एट जीरो नाइन। तो वन हंड्रेड नाइन्टी सेवन स्क्वायर का फार्मूला क्या आ गया थ्री एट एट जीरो नाइन। स्टूडेंट जो ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस में ये आपको बहुत हेल्प करेगा, तो इससे क्या है आपकी कैलकुलेशन है फास्ट हो जाएगी। ठीक है, अगर आप वन नाइन्टी सेवन को टू टाइम्स मल्टीप्लाई करोगे तो आपको बहुत लंबी कैलकुलेशन हो जाएगी, उसमें, अ, मिस्टेक के चांसेस भी होते हैं, और इस तरह आप करोगे तो उसके मिस्टेक के चांसेस भी बहुत कम होंगे। ठीक है स्टूडेंट्स, अब हम करते हैं क्वेश्चन सिक्स का पार्ट फोर, ट्रिपल नाइन का स्क्वायर। इसके फैक्टर क्या बने वन थाउजेंड माइनस वन का स्क्वायर। अब बस ए हमने वन थाउजेंड को मान लिया, बी हमने वन को माना, तो ए स्क्वायर वन थाउजेंड का स्क्वायर प्लस बी का स्क्वायर वन का square minus two into one thousand into one. One thousand को हम टू टाइम्स मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना है वन और कितने थ्री प्लस थ्री सिक्स जीरो आ जाएंगी, वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स। ठीक है, वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स आ गई, प्लस वन का स्क्वायर हमारे पास क्या है वन आया, माइनस टू को वन से किया टू आया और टू को थाउजेंड से करेंगे टू थाउजेंड आ जाएगा। अब स्टूडेंट्स यहाँ पर हमने वन ऐड किया तो यहाँ पर वन आ गया हमारे पास, ठीक है, वन फाइव जीरो वन आ जाएगा, one two three four five one आ गया। अब माइनस टू थाउजेंड करेंगे तो यहाँ पर ज़ीरो ज़ीरो टू थाउजेंड यहाँ पर आएगा, तो वन एज इट इज़ आ गया, ज़ीरो ज़ीरो यहाँ पर टेन में से टू लेस गया एट, यहाँ रह गया नाइन, यहाँ पर नाइन, यहाँ पर ज़ीरो आ जाएगा, तो कितना आ जाएगा nine nine eight zero zero one. तो nine nine eight double zero one, तो ट्रिपल नाइन का स्क्वायर हमारे पास कितना आया nine nine eight double zero one. ठीक, देखा स्टूडेंट्स, अगर आपको फार्मूला याद है तो आपको कितनी फास्ट कैलकुलेशन कर सकते हैं। स्टूडेंट्स, अगर आपको वीडियो यूज़फुल लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपने फ्रेंड्स के साथ। अगर आपकी फिर भी कोई क्वेरी है तो आप मैसेज भी कर सकते हैं। स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हम Question 5 और 6 को ही सॉल्व करेंगे। नेक्स्ट वीडियो में हम Question 7 को सॉल्व करेंगे। Thank you for watching.